हेलो गाइस, मेरा नाम है राहुल, आप देख रहे हैं HelpGuruChannel. आज की वीडियो पर हम सिंपली ड्रॉ बनाने वाले हैं, ड्राइंग नहीं, सीधा समझो तो एक Diagram बनाने वाले हैं। और Diagram को आपको पता है pcb जो L J C C P C B जो हमारा है वेबसाइट है, उस पर आपको pcb प्रिंट किया जाता है और उस पर आपको सिंपली एक कोडिंग डालना पड़ता है, मतलब एक तरह से ग्राफ पेपर डालना पड़ता है, जिसकी हेल्प से आपको पूरा पता चलता है कि Diagram कैसे बनते हैं। लेकिन अगर आपको Diagram बनाना है सिंपली पेज पर, तो आप किस तरीके से बनाओगे यही आज की इस वीडियो में आपको बताना वाला हूँ। वीडियो को लास्ट देखिएगा, शायद चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा, काफ़ी ईजी मेथड है। और आप जो भी सर्किट्स को आप देखते हो उस सर्किट को आपको देख देख करके डायरेक्ट आप इसे बना लोगे। बस इस वीडियो को लास्ट तक देखना, आपको पूरा प्रोसेस पता चल जाएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर हम बात करें सबसे पहले एम्पलीफायर पर, तो एम्पलीफायर का कनेक्शन होता है सबसे ज़्यादा डिफिकल्ट। डिफिकल्ट मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि देखिए मेरे पास फिलहाल अभी तीन एम्पलीफायर्स है, जो नॉर्मली एक तो ये है जो आपको pcb पर प्रिंट करके दिया जाता है, पंद्रह प्लस पंद्रह वाट का एम्पलीफायर है। सेकेंड नंबर आता है ये, ये भी pcb पर प्रिंट किया गया है पीएम चौरासी जीरो तीन। और जो हमारे एक आता है जो इस तरीके के जो छोटे जीरो pcb board जो होते हैं उस पर ये प्रिंट होकर के आया हुआ है। लेकिन इसका कनेक्शन कैसे करते हैं और उसके लिए आपको Diagram को देखना पड़ता है, और Diagram किस तरीके से बनाया जाता है वो मैं आज की वीडियो में बताने वाला हूँ। वैसे यहाँ पर Diagram काफ़ी सारे दिए गए हैं और आगे से आपको कुछ भी समझ में नहीं आए हो, तो मैं आपको क्या करता हूँ, बारह सौ तिरासी एम्पलीफायर जो है इसका मैं आपको Diagram बना करके दिखाने वाला हूँ। और इस पर आईसी नहीं है, आईसी खराब हो गया है। अगर आपने मॉडिफाई वाली वीडियो नहीं देखी है तो वो जल्दी आने वाला है मॉडिफाई वीडियो, आप उसमें देख लेना। पूरा प्रॉपर ये इतनी अच्छी तरह से वर्क करेगा ना जो आपको मैं बता भी नहीं सकता हूँ। वीडियो काफ़ी ज़्यादा लॉन्ग हो रही है तो मैं कनेक्शन को डायरेक्ट स्टार्ट करता हूँ। Diagram को बनाने के लिए सबसे पहले तो आपको एक पेपर की जरूरत पड़ जाएगी, और यहाँ पर मैं ले रहा हूँ ये डबल साइडेड पेपर है। एक साइड आपको पता है ये ग्राफ पेपर है, प्रैक्टिकल कॉपी भी होता है, इस पर आप बोल देते हो। और आपको इसके साथ लेना पड़ेगा कुछ मार्कर। आपके पास जो मार्कर होगा आप उसे यूज करना। मेरे पास एक रेड है, एक ब्लैक है और एक ब्लू कलर का है। मार्कर तो आप लोगों ने ले लिया। अब आपको लेना पड़ेगा एक स्केल। स्केल आप जितना हो सके बड़ा वाला यूज करना। उस पर आपको ये देखने को मिलेगा कि जो Diagram आप बनाओगे, Diagram तो बड़ी बड़ी पिक्चर में बनाओगे तो उस पर आपको बड़ा वाला स्केल आपका हेल्प करेगा। आप स्टेप को फॉलो करना, स्टेप बाय स्टेप वीडियो को देख करके। स्टेप नंबर वन, सबसे पहले मैं यहाँ पर बासठ तिरासी आईसी ले रहा हूँ और आपको सबसे पहले इसमें कॉमन आपको यही पकड़ना है। इस पर आपको सबसे पहले देखना है इस पर लेग कितना है, मतलब इसके पिन्स कितने हैं, तो आप इसे काउंट कर लो, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह। इस पर टोटल बारह पिन हमें देखने को मिल जाते हैं। एज it is आपको इसे डायरेक्ट सेम आपको यहाँ पर ड्रॉ करना पड़ेगा बड़े पिक्चर में, सेम टू सेम आपको ड्रॉ करना है। इसे मैं ब्लैक मार्कर से पूरा प्रिंट करता हूँ।
अब यहाँ पर कुछ इस तरीके से आपको ड्रॉ कर लेना पड़ेगा। यहाँ पर मैंने बारह सौ तिरासी का एक ड्राइंग बना लिया है जिस पर हमारा आईसी कनेक्शन है। अब अब यहाँ पर आपको सर्किट पर देखना है। सर्किट पर सबसे पहले यहाँ से ये फर्स्ट लेग चालू होगा, इधर से ये फर्स्ट लेग है, इसे अपोजिट साइड करने पर आपको इसका डायग्राम शो हो जाएगा। यहाँ पर देखिए फर्स्ट लेग से सेकेंड लेग पर ये देख सकते हो, पहले से दूसरे वाले पिन पर हमारा एक कैपेसिटर लगा हुआ है और कैपेसिटर का जो वैल्यू आएगा वो आपको सबसे लास्ट में मैं बता दूंगा कितने वैल्यूज के कितने कैपेसिटर चाहिए, कितने रजिस्टर चाहिए, कितने प्रीसेट चाहिए और कितने डायोड और या कुछ भी होगा वो सभी मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले तो पहले से दूसरे पर एक यहाँ पर कैपेसिटर को बना लेंगे। यहाँ पर मैंने कैपेसिटर बना लिया है, सी वन मैंने लिखा है। जितने भी हमारे कैपेसिटर लगेंगे एक ही वैल्यू के, उस पर मैं सी वन लिखने वाला हूँ और अलग अलग कैपेसिटर के C two, C three, C four में कनेक्शन करने वाला हूँ। अब ये पहला का ये रेड कलर का मार्कर मैं पॉजिटिव के लिए यूज कर रहा हूँ और ब्लू वाला मार्कर मैं यूज कर रहा हूँ नेगेटिव के लिए, और जम्पर के लिए मैं ब्लैक वाला वायर ही यूज करने वाला हूँ। आप देखेंगे इसके सेकेंड पिन पर, आखिर सेकेंड पिन हमारा गया कहाँ पर है, तो ये सेकेंड पिन है, सेकेंड पिन हमारा इसका ग्राउंड पर कनेक्ट होने वाला है। तो यहाँ से यहाँ पर हम इसे जम्पर वायर करेंगे। अब ये जम्पर हो गया। अगर अब आप यहाँ पर देखते हो तो पहले वाले लेग पर तो मैंने यहाँ पर एक कैपेसिटर को बना दिया। आप कैपेसिटर जो नेगेटिव पिन है जो सेकंड के साथ कनेक्ट हुआ है उसका लेग अगर आप देखते हो तो यहाँ से धीरे से आया हुआ है यहाँ पर, और यहाँ पर क्या लगा हुआ है, यहाँ पर फिर से लगा हुआ है कैपेसिटर। और कैपेसिटर का जो प्लस पॉइंट है वो यहाँ पर है और माइनस इसे छोड़ दिया गया है क्योंकि ये हमारा होता है स्पीकर आउटपुट के लिए। तो जो हमारा दूसरा है यहाँ पर लेग है, यहाँ से एक कैपेसिटर बनाएंगे और ग्राउंड पिन को छोड़ देंगे स्पीकर के लिए। अब ये डायग्राम भी यहाँ पर कंप्लीट हो गया। अब हम तीसरे पिन को चेक करेंगे, तीसरे लेग पर हमें क्या देखने को मिलता है। तो ये फर्स्ट सेकंड थर्ड, तीसरे लेग पर देखते हो तो यहाँ से ये यहाँ पर कनेक्ट हुआ है। अगर पीछे पलटते हैं तो यहाँ पर हमें एक और कैपेसिटर देखने को मिलता है जो कि सी वन है, और सी वन का भी यहाँ पर देखिए प्लस यहाँ पर लगा हुआ है पिन नंबर थ्री के साथ, और जो एक माइनस पिन है वो टोटली ग्राउंड पिन पर चला गया है क्योंकि यहाँ पर देखिए तो बड़ी वाली जो पट्टी है ये पूरी इसकी ग्राउंड है। तो पिन नंबर थ्री पर एक कैपेसिटर को लगा लेंगे। आपको यहाँ पर ग्राउंड कनेक्शन पूरा भी हटा देना है। अब हम देखेंगे चौथे वाले पिन पर, तो चौथे वाले पिन पर अगर हम देखते हैं फर्स्ट सेकेंड थर्ड फोर्थ, तो चौथे वाले पर भी हमें यहाँ पर एक कैपेसिटर देखने को मिल जाता है जो कि ये वाला, ये देखिए यहाँ पर एक कैपेसिटर लगा हुआ है और कैपेसिटर का वैल्यू कितना है तो ये भी पच्चीस वोल्ट सैंतालीस है, यानी ये भी सी वन है। और सी वन का कनेक्शन कहाँ पर किया हुआ है तो ये देखिए डायरेक्ट यहाँ पर एक कैपेसिटर है, कैपेसिटर का प्लस पॉइंट कनेक्ट हुआ है और माइनस पिन हमें इस पर छोड़ दिया गया है। और ये माइनस पिन कहाँ पर कनेक्ट हुआ है अगर यहाँ से देखते हो तो ये देखिए यहाँ से एक रजिस्टर कनेक्ट हुआ है, हो गया डायरेक्ट यहाँ पर, जो कि इसका ग्राउंड है। यानी कि आपको एक कैपेसिटर और रेजिस्टेंस को यहाँ से पिन नंबर चार पर कनेक्ट करना पड़ता है। अब ये भी जो रेजिस्टेंस है इसे मैंने यहाँ पर कंप्लीट कर लिया। अब मैं आपको बताता हूँ यहाँ पर जो थ्री और फोर लेग था, जैसे कि ये थ्री वाला पिन था और ये फोर वाला लेग वाला था, फोर लेग पर हमारा रेजिस्टेंस लगा हुआ है और थ्री वाले लेग पर कैपेसिटर का माइनस बचा हुआ है। तो कैपेसिटर का माइनस रेजिस्टेंस का जो एक पॉइंट बचा हुआ है, यानी कि ये वाला और ये वाला, इसे हम एक साथ कनेक्ट कर देंगे क्योंकि ये दोनों हमारे इस पर ग्राउंड का काम करता है। अब हमें देखना है पिन नंबर पाँच। तो पिन नंबर पाँच पर अगर इसे हम अपोजिट करें तो यहाँ पर हमें देखने को मिल जाता है एक यहाँ पर पीएफ कैपेसिटर और एक यहाँ पर रजिस्टर को ऐड करेंगे। यहाँ पर मैंने सिंपली पीएफ कैपेसिटर, क्योंकि पीएफ पर कोई पॉजिटिव नेगेटिव नहीं होता है, तो मैंने यहाँ पर ब्लैक सही से कर दिया है। और ये हमारा आर हो गया जो हमारा रजिस्टर है। और ये वैल्यू अगर देखा जाए तो एक देखिए, एक यहाँ पर हंड्रेड शायद ये हंड्रेड के का ही है मेरे ख्याल से, ये टेन के का होगा, ये हंड्रेड के ये टेन के का है। मैं वैल्यू आपको बता दूँ, ये मैंने आर वन लिख दिया है, इसे मैं आर टू लिख देता हूँ, इससे आपको समझ में आएगा। अब इसे आप पॉजिट करें तो यहाँ पर देखिए इसका जो लेग है, ये वाला लेग यहाँ पर ये छोड़ दिया गया है, मतलब इसका जो रजिस्टर का जो पिन आएगा, रजिस्टर का पिन आपको कनेक्शन नहीं करना है, ये आपका इसी तरह से छूट जाएगा। अब पिन नंबर हम छः पर देखते हैं, पिन नंबर छः पे हमारा क्या है, तो पिन नंबर छः ये है और ये पिन नंबर छः डायरेक्ट आया हुआ ग्राउंड के साथ, और पिन नंबर छः पूरा गया है, टोटली ग्राउंड है। तो पिन नंबर छः को भी फिलहाल के लिए हम छोड़ देते हैं, बढ़ते हैं पिन नंबर सात पर। ये है पिन नंबर सात, पिन नंबर सात पर यहाँ पर क्या लगा हुआ है वो देखते हैं। तो यहाँ पर देखिए सेम उसी तरह से यहाँ पर एक पीएफ कैपेसिटर लगा हुआ है और पीएफ कैपेसिटर पर ही एक यहाँ पर रजिस्टर लगा हुआ है जो कि सेम यहीं पर कनेक्ट हुआ हुआ है। देखिए ये सेम है, मतलब एक लेफ्ट चैनल है एक राइट चैनल है, तो आपको सेम यही Diagram आपको पिन नंबर सात पर भी कनेक्शन करना पड़ेगा। सात के लिए भी मैं इसे ड्रॉ करता हूँ। अब मैं बताता हूँ कि आखिरकार ये जो दो पॉइंट मैंने इसमें से निकाला जिस पर आपको रजिस्टर लास्ट में देखने को मिलता है, इस पर हमारा मतलब हमारा जो कनेक्शन करना क्या पड़ता है। तो सिंपली आप लोग जानते हो कि जहाँ पर आपका रजिस्टर लगा हुआ रहेगा पीएफ के साथ, पीएफ का काम होता है ऑक्स केबल को प्रोवाइड करवाना। यहाँ पर यहाँ आप ऑक्स केबल का इनपुट देते हो, जो आर और जो एल होता है वो आपका यहाँ पर लग जाएगा। तो सिंपली यहाँ पर एल ऑक्स लगेगा और यहाँ पर आर ऑक्स लगेगा, मतलब लेफ्ट साइड का चैनल और राइट साइड का चैनल। और ग्राउंड तो मैंने बोल दिया सिक्स नंबर पिन पूरा ग्राउंड है। मैं आपको लास्ट में ग्राउंड आपको मैं बता दूंगा ग्राउंड आपको कैसे कनेक्शन करना पड़ता है। तो सिंपली यहाँ पर मैं ऑक्स केबल लिख देता हूँ और बढ़ते हैं पिन नंबर एट की तरफ वाला है, मतलब पिन नंबर आठ। और मैं आपको बता देना चाहता हूँ जो पिन नंबर आपको जो यहाँ पर देख रहे हो थ्री फोर नंबर जो है, सेम पिन नंबर एट भी आपका सेम कनेक्शन रहेगा, क्योंकि ये राइट चैनल बना और ये लेफ्ट चैनल बना, तो सेम यहाँ पर जैसे कि एक कैपेसिटर लगा हुआ है और एक रजिस्टर लगा हुआ है, तो सेम हमें एट पर भी बनाना होगा। यहाँ पर मैंने कैपेसिटर बना दिया और एक रजिस्टर भी बना दिया। मैं यहाँ पर आर Are to में लिख देता हूँ, नहीं नहीं ये आर वन है ना, तो मैं आर वन ही इसमें लिखूँ क्योंकि ये दोनों सेम है। अब हम बात करते हैं पिन नंबर नाइन की। पिन नंबर नाइन पर हमारा कनेक्शन क्या रहेगा, तो सिंपली यहाँ पर one two three four five six seven eight और नाइन, नाइन नंबर पिन अगर देखते हो तो पिन नंबर नाइन यहाँ पर कुछ है ही नहीं, मतलब पिन नंबर नाइन हमारा ग्राउंड होता है, तो वो आप लोग देख लेना। मैं नाइन नंबर पिन को भी छोड़ दे रहा हूँ। पिन नंबर टेन की तरफ पर टेन पर देखिए, टेन पर लगा क्या हुआ है, तो यहाँ पर पिन नंबर टेन पर रेस, रजिस्टर लगा हुआ है और इसी के साथ यहाँ पर एक कैपेसिटर लगा हुआ है।
नंबर यहाँ बढ़ते हैं।
कैपेसिटर का वैल्यू है पच्चीस वोल्ट सैंतालीस यू एफ, यानी सी वन और सी वन यानी कैपेसिटर का प्लस और माइनस, प्लस को पिन नंबर टेन पर लगाएंगे और कैपेसिटर का माइनस को हम पिन नंबर अलेवन पर कनेक्ट करेंगे। सेम उसी तरह से जिस तरीके से हमने यहाँ पर कनेक्शन किया था ये वन और टू के लिए। अब यहाँ पर मैंने कैपेसिटर बना लिया। अब अगर यहाँ पर देखें सिंपली तो हमने सिंपली क्या किया है, दस और ग्यारह को मैंने एक साथ कनेक्ट किया। तो दस वाले पिन पर हम देखते हैं यहाँ पर ये एक और यहाँ पर आपको सोल्डिंग देखने को मिल रहा होगा, ये वाला पिन, इसे हम पलट कर देखते हैं तो यहाँ पर हमें एक और कैपेसिटर देखने को मिल जाता है जो कि 10 वोल्ट 220 यूएफ का कैपेसिटर है और इसका प्लस यहाँ पर लगा हुआ है और माइनस देखिए डायरेक्ट यहाँ पर छोड़ दिया गया है। ये देखिए पूरा तरह से माइनस छोड़ दिया गया है। तो यहाँ पर हम एक कैपेसिटर बनाएंगे और माइनस पिन को छोड़ देंगे। अब जो हमारा Diagram है बारह सौ तिरासी एम्पलीफायर का, ये हमारा अस्सी परसेंट Diagram कंप्लीट हो गया है। अब हमको समझना है लास्ट स्टेप, और लास्ट स्टेप क्या है, क्योंकि हमने तो यहाँ पर टेन और इलेवन को यहाँ पर कनेक्शन कर दिया है, सेम टेन इलेवन पर ज़्यादा कुछ कनेक्शन नहीं था। अब सिंपली समझते हैं इसका बारह पिन, तो बारह पिन ये है, बारह पिन कुछ भी नहीं है, बस इसका डायरेक्ट ये प्लस पॉइंट होता है जो इस पर हम बारह वोल्ट इनपुट देते हैं। तो ये तो हो गया बारह वोल्ट पॉजिटिव। अब, अब आपको मैं सबसे पहले जो जितना भी ग्राउंड पिन है वो मैं आपको थोड़ा समझा देता हूँ, मैं शॉर्ट ट्रिक में आपको बता देता हूँ आपका ग्राउंड कौन कौन सा पिन आपका बनने वाला है। पिन नंबर तीन याद रखना, पिन नंबर थ्री हो गया, पिन नंबर सिक्स हो गया, पिन नंबर एट हो गया और पिन नंबर आपका यहाँ पर नाइन हो गया। देखो गाइस, मैं आपको सबसे पहले यहीं पर ही बता देता हूँ, स्किप मत करना वीडियो को, मैं थोड़ा सा आपको नॉलेज वाली बात मैं बता देना चाहता हूँ। यहाँ पर मैंने जितने भी ड्रॉ किए, मतलब सर्किट मैंने बनाया, ये सर्किट पूरी तरह से इसके आधारित पर है। अब यहाँ पर मैंने दो तीन जो सामान है वो मैंने नहीं बनाया है। सिंपली एक यहाँ पर रजिस्टर, रजिस्टर को मैंने नहीं बनाया है जो कि यहाँ पर कनेक्ट हुआ है कैपेसिटर के साथ पर। अगर इसे मैं यहाँ से करें तो देखिए पिन नंबर दस, पिन नंबर दस से यहाँ से एक रजिस्टर लगा हुआ है और वहीं से आपका एक पीएफ कैपेसिटर लगा हुआ है जो डायरेक्ट कनेक्ट हो जाएगा पूरे सर्किट के ग्राउंड पर। तो इसे आप चाहो तो बना सकते हो या नहीं बना सकते हो। यहाँ पर देखिए पिन नंबर वन और जो टू था जहाँ से मैंने एक कैपेसिटर निकाल करके लाया था, वहाँ पर भी सेम उसी प्रोसेस से यहाँ पर एक रजिस्टर लगा हुआ है। ये देखिए यहाँ पर रजिस्टर है, और रजिस्टर के पास में ये यहाँ से गया हुआ है, यहाँ से ये वायर जम्फर करके यहाँ तक लाया गया है। और जब आप इसे उल्टा करते हो तो यहाँ पर फिर एक आपको पीएफ कैपेसिटर देखने को मिल जाता है और ये पीएफ कैपेसिटर यहाँ पर आकर के ग्राउंड बना चुका है।
मतलब सीधा आप समझो तो पिन नंबर 10 और पिन नंबर जो एक है, एक या दो है आप समझ लेना, वो दोनों जो आउटपुट आएंगे, जहां से स्पीकर का आउटपुट निकलेगा वहीं से आपका ग्राउंड वायर भी साथ में निकलेगा। अब साउथ वायर कहाँ कहाँ से निकलेगा वो मैं आपको थोड़ा सा बता देना चाहता हूँ। ये हमारा Diagram है, ये पिन नंबर 1 और 2 का यहाँ पर पॉइंट बना हुआ है। तो सिंपली जो कैपेसिटर का जो प्लस बन रहा था, यहाँ पर देखिए कैपेसिटर का ये प्लस बन रहा था, तो यहाँ से हमारा एक रजिस्टर लग जाएगा और रजिस्टर पर एक पीएफ कैपेसिटर लग जाएगा जो डायरेक्ट यहाँ पर ग्राउंड पर कनेक्ट हो जाएगा। सेम उसी तरीके से जो हमारा पिन नंबर 10 था, 10 पर भी शुरुआत में, यानी कि यहाँ पर, यहाँ पर ये जो कैपेसिटर है यहाँ से रजिस्टर बनेगा और रजिस्टर से एक पीएफ कैपेसिटर बनेगा और पीएफ कैपेसिटर का यहाँ पर ग्राउंड पर लग जाएगा। लेकिन यहाँ तक Diagram, सर्किट Diagram अच्छी तरह से वर्किंग में है। अब आप मुझे बताओ आपको कहीं पे कोई प्रॉब्लम हुआ होगा तो आप मुझे कमेंट जरूर से कर देना। फिर भी नहीं बनता है तो आप मुझे क्या करना, सिंपली रुको मैं एक यहाँ पर भूल गया हूँ, मैं यहाँ पर जी एन डी लिख देता हूँ जिससे आपको समझ में आए। जी एन डी इतना बड़ा मैंने लिख दिया है। ऑक्स केबल का तो आपको पता ही है, ये दोनों ऑक्स केबल है, ये आपका स्पीकर आउट है। प्लस पिन भी मैं बना देता हूँ, ये 12 वोल्ट इनपुट के लिए, 12 वोल्ट इनपुट, ये देखिए ये यहाँ पर मैं एरो बना देता हूँ, ये 12 वोल्ट इनपुट हुआ। अब मैं आपको बताता हूँ इस पर टोटल कैपेसिटर कितने यूज किए गए हैं, कौन से रजिस्टर कितने यूज किए गए हैं, पीएफ कैपेसिटर कितने लगाए गए हैं, ये मैं आपको बताता हूँ। फर्स्ट जो हमारा है यहाँ पर मैं लिखता हूँ कंपोनेंट्स, कंपोनेंट्स डिटेल्स, ये हो गया कंपोनेंट डिटेल्स। पहला में आता है हमारा जो सबसे ज़्यादा कैपेसिटर इसमें यूज किया गया है वो है 25 वोल्ट 47 यूएफ। यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ 25 वोल्ट 47 यूएफ, और ये टोटल कैपेसिटर यूज किया गया है, ये क्योंकि कैपेसिटर है, कैपेसिटर 5 पीसेस, इसमें टोटल 25 वोल्ट 47 यूएफ के 5 कैपेसिटर इसमें लगाए गए हैं। और दूसरा जो हमारा जो कैपेसिटर है वो है 10 वोल्ट 220 यूएफ का, मतलब 10 वोल्ट 220 यूएफ कैपेसिटर 2 पीसेस। ये मैंने आपको कैपेसिटर बता दिया, मतलब दो तरह के इसमें कैपेसिटर यूज किए गए हैं। मैं आपको बताता हूँ पावर सप्लाई के लिए जहाँ पर ये 12 वोल्ट का इनपुट मेन लगेगा और जो ग्राउंड लगेगा वहाँ पर आप एक कैपेसिटर को जरूर से यूज कर लेना। कैपेसिटर आप मैक्सिमम इसमें 2 एम्पियर तक का लगा सकते हो, यानी कि 2 एम्पियर का हिसाब से मैं आपको यहीं पर समझा देता हूँ। आप यहाँ पर लगा लेना 25 वोल्ट दो बाईस सौ, हाँ बाईस सौ यूएफ का कैपेसिटर आप यूज करना, कैपेसिटर 1 पीस।
आप 25 वोल्ट दो बाईस सौ यूएफ का कैपेसिटर यूज करना इसे प्रोटेक्ट करने के लिए। अब, अब आपको समझना है यहाँ पर देखिए पीएफ टोटल कितने लगाए गए हैं। मैंने यहाँ पर पीएफ कितना बनाया है वो मैं आपको सबसे पहले बता दूँ। देखिए एक यहाँ पर पीएफ, देखिए एक दो, दो पीएफ मैंने लगाया है। इस पर मैंने यहाँ पर आपको चार पीएफ देखने को मिल जाएंगे। तो मैं दो ही आपको रिकमेंड करता हूँ कि आप दो पीएफ लगाओगे तो आपका अच्छी तरह से काम करेगा। तो पीएफ का जो वैल्यू है वो है एक सौ चार, एक सौ चार पीएफ कैपेसिटर, कैपेसिटर दो पीस। पीएफ कैपेसिटर भी मैंने आपको बता दिया दो पीसेस है। अब, अब यहाँ पर रजिस्टर्स कितने लगे गए हैं वो मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले तो यहाँ पर हंड्रेड के के दो रजिस्टर लगे हुए हैं। पांचवा में हंड्रेड के रजिस्टर टू पीसेस, दो हंड्रेड के के रजिस्टर लगाए गए हैं। और यहाँ पर दो आपको टेन के के रजिस्टर लगाने होंगे। सिक्स में देखते हैं यहाँ पर टेन के रजिस्टर दो पीस, ये हो गया। अब मैं आपको बता देता हूँ इस पर आपको कोई प्रोटेक्शन नहीं दिया गया है, मतलब यहाँ पर आप कैपेसिटर तो लगा दोगे 25 वोल्ट बाईस सौ यूएफ का, लेकिन आप इस पर अगर प्लस माइनस को देखते हुए नहीं लगाते हो तो ये सर्किट पूरी तरह से डैमेज हो जाएगा। वीडियो काफ़ी लॉन्ग हो गया है तो मैं आपको कोशिश करूंगा आप शॉर्ट में बता देने की। यहाँ पर आप एक ब्रिज रेक्टिफायर लगा लेना। ब्रिज रेक्टिफायर अगर नहीं है तो सिंपली आप चार डायोड का एक ब्रिज रेक्टिफायर बना लेना। और आपको डायोड कौन सा लेना है तो इसी की यहाँ पर हम दो एम्पियर तक का इसमें यूज हम कर सकते हैं। दो एम्पियर से ज़्यादा देंगे तो ये हो सकता है ज़्यादा गर्म हो जाए। मैं तो आपको बोलूँगा दो एम्पियर पे अच्छा ज़्यादा अच्छा खासा साउंड इस पर देख सुनने को मिल जाता है। तो आप इसमें चौवन जीरो आठ का जो डायोड होता है, चौवन जीरो आठ डायोड चार पीस, चौवन जीरो आठ का चार पीस आप डायोड ले लेना। और या तो आप छः एम्पियर का भी जो डायोड आता है आप उसे भी यूज कर सकते हो। इससे आपको एक ब्रिज रेक्टिफायर बना लेना है और कनेक्शन समझ लेना होगा। बस यही था इसका main important diagram, circuit diagram, जो आपको कोई बनाना थोड़ा प्रॉब्लम आपको समझता होगा और आपको भी थोड़ा बनाने में आपको प्रॉब्लम जरूर हुआ होगा, ऐसा बात नहीं है आपको प्रॉब्लम नहीं हुआ होगा। तो ये है एक सिंपल सा डायग्राम, सर्किट डायग्राम, और इसकी हेल्प से आप एक बार आप इसे बना लोगे ना तो आपको चाहे यही सर्किट नहीं, बासठ तिरासी नहीं, कोई भी सर्किट है, आप सिर्फ ऊपर से और नीचे से देख करके आप समझ लोगे कि इसका डायग्राम बनता कैसे है। तो अगर आप चाहते हो कि एक एम्पलीफायर भी मैं आपको बना करके दिखाऊं तो तुरंत से कमेंट करना, सर वीडियो को अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। और आप मुझे इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, ट्विटर, फेसबुक और व्हाट्सएप ग्रुप पर भी मैं अवेलेबल हूँ, वहाँ पर भी जाकर मुझे आप फॉलो कर सकते हो और अपना सवाल वहाँ पर भी पूछ सकते हो। तो बस आज के लिए बस इतना ही, मिलेगी सुबह साथ न्यू टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।